नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे एट्यूब चैनल में दोस्तों मनुस्त के जीवन में आने वाले सुख दुख में भगवान किसी ना किसी रूप में मदद करता है मनुस्त के जीवन में हमेशा होने वाले सूख और दुख के इन लच्छनों को भगबान किसी तरीके से इंसान को बता देते हैं दोस्तों आगे उसके जीवन में क्या होने वाला है और भविस्त में होने वाली गटनाओं का भी पता चल जाता है दोस्तों हम मेंसे हर कोई रात को सपना देखता है और उन सपनों में ही हमारे आनेवाले भविस्ट की गटनाओं के संकेत छुपे होते हैं वहीं दोस्तों हमारे रोजमर्रा के जीवन में कुछ ऐसी चीजें भी देखने को मिल जाती हैं जिनसे जुड़े हुए संकेतों से आप अन्जान रहते ही यही संकेत हमारे भविस्य में आने वाली गचनाओं की तरफ संकेत देते ही तो दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपके भविस्य में धनलाप की संबाबना है या नहीं आईए दोस्तों जानते हैं उन संकेतों के बारे में जरा विस्तार से लेकिन उससे पहले हमारी आपसे रिकष्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा चलिए दोस्तों अब जानते हैं जरा विस्तार से दोस्तों पहला पॉइंट उल्लू दिखाई देना हम लोग ये तो जानते हैं कि पुराणों में उल्लू को मालच्चमी का बाहन बताया गया है इसलिए उल्लू को मालच्चमी का प्रतीक भी मानती हैं बताया जाता है एदी घर के आज़ पास भी उल्लू दिखाई देता है तो माना जाता है कि मालच्चमी हमसे प्रसंद हो गई है और जल्धी घर में धनलाव होगा दोस्तों अगला पॉइंट है ज़ाडू लगाना यानि आपको सुबा सुबा उड़ते ही कोई व्यक्ति ज़ाडू लगाता हुआ दिखाई दे जाए तो समझ लेना ये घर के लिए शुब संकेत है बताया जाता है कि कोई व्यक्ति ज़ाडू लगाने से घर में धनलच्मी आएगी ज़ाडू इसी बात का प्रतीक होता है दोस्तों अगला पॉइंट है राज मुक्ड का दिखाई देना ये भी किसी व्यक्तिके और रात के सपने में मुक्ड दिखाई दे तो या एक शुब संकेत है और या इशारा करता है कि आपके घर में लच्मी आने वाली है मुक्ड के दिखाई देने से मा लच्मी आपकर अपनी कृपा द्रिष्टी बनाए हुए है और दोस्तों अगला पॉइंट है कुट्टे का भोजन करना अगर आप कहीं जा रहे हो और रास्ते में या फिर कहीं भी आपको कुट्टा अपने मुह में खाने वाली कोई वस्तु लिये हुए दिखाई दे तो आप समझ लेना ये माल अच्मी शुब संकेत की तरफ इशारा कर रही है और आपको भविस्य में होने वाले लाब के बारे में बता रही है कि आप भविस्य में अमीर आदमी बनने वाले ही तो दोस्तों ये थे वो कुछ सुब संकेत जो अगर आपको दिखाई पड़ते ही तो एकिनन आप भविस्य में करोड़ पती या धनवान व्यक्ति होने वाले ही इन संकेतों को आप समझे और अपनी जिन्दिगी को बेहतर बनाईए आज के वीडियो में बस इतना ही मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई और थेंक्स पॉर वाचिंग माई वीडियो